जय माता की सभी भक्तों को, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि सभी जो हैं सुरक्षित ही हैं और माँ जगत जननी माँ अम्बे की कृपा सदैव आपके ऊपर बनी रहे, यही दिल से कामना। तो आप सभी के प्यार से ही और माँ के आशीर्वाद से फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हो गई हूँ। और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें मैं आपको बताने वाली हूँ कि जैसे कि आप कोई भी पूजा अर्चना करती हैं या गुप्त नवरात्रि में या नवरात्रों में या फिर विशेष तौर पर अष्टमी, नवमी या कोई भी आप माँ की विशेष पूजा करते हो और उस समय लेडीज के साथ ये प्रॉब्लम हो जाती है कि पीरियड्स प्रॉब्लम हो जाती है और उस समय पे क्या आपकी पूजा स्वीकार होती है या नहीं होती है। बहुत सारे महिलाओं के मन में ये डाउट हो जाता है जब कभी जैसे कि आप नौ दिन की माँ की पूजा का संकल्प लेते हो और आपका तीसरे दिन ही पीरियड्स आ जाते हैं और दो दिन की आपकी पूजा हो जाती है और तीसरे दिन आपका ये विघ्न आ जाता है, तो उस समय आपको क्या क्या आपकी पूजा स्वीकार नहीं हुई है या माता रानी आपकी पूजा को किस प्रकार स्वीकार करेंगे या उस समय आपको फिर क्या डिसीजन लेना चाहिए। बहुत सारी महिलाओं का ये सवाल रहता है और ये डाउट रहता है कि हमारे जो पीरियड्स आ गए हैं इस दौरान क्या हमारी पूजा खंडित हो गई है, क्या हमारी पूजा का कोई भी महत्व नहीं रह गया है या माता रानी की कृपा अब हमारे ऊपर नहीं होगी। तो आज की वीडियो इसी विषय पे रहेगी, मेरे साथ अंत तक बने रहिए तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और माँ के इस प्यारे चैनल को भी जरूर Subscribe कर दीजिए ताकि आप तक जो है वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंच जाए और सारी जानकारियां आपको मिलती रहें। तो आज हम बात कर रहे हैं पीरियड्स के दौरान क्या साधना हमारी पूर्ण नहीं होती है, स्वीकार नहीं होती है। जब क्या होता है कि जब हम संकल्प लेते हैं या माँ की पूजा अर्चना, क्योंकि ऐसी कोई भी महिला नहीं होती है जिसको अपने पीरियड्स की डेट का नहीं पता होता है। सभी को आजकल पढ़े लिखों का जमाना है, सभी लोग जो है याद रखते हैं, सभी लोगों को पता ही होता है कि हमारी पीरियड डेट कौन सी होती है। और बाई चांस अगर आपकी नवरात्रों में ये दिक्कत हो जाती है, पूजा के दौरान ये दिक्कत हो जाती है, तो उस समय आपने घबराना नहीं है। आपने पहले ही जब आप माता की चौकी स्थापित करोगे, माँ की पूजा अर्चने के लिए जैसे आप अखंड ज्योत लगाओगे या माँ का जो है आपने आसन बिछाया हुआ है या विशेष साधना के लिए आपने जो है वेदी सजाई हुई है, उस समय ही आपने जब आप संकल्प लेते हो, संकल्प के ऊपर भी मेरे इस चैनल पे वीडियो मिल जाएगी, उस वीडियो को देख लेना, आपको सारी जानकारी संकल्प क्या होता है, कैसे लिया जाता है, सब पता लग जाएगा। तो आपको जब आप संकल्प लोगे तो आपने अपने पति के साथ या अपने घर के बच्चों के साथ, आपकी कोई बेटी है बेटी के साथ, बेटा है बेटे के साथ आप ये संकल्प लीजिए कि अगर बाई चांस आपकी पूजा के दौरान आपको ये दिक्कत हो जाती है तो उस समय आपका बच्चा या आपका पति जो है ये पाठ आगे का पूर्ण करेगा। जैसे कि आप तीन दिन, क्योंकि माँ की जो पूजा अर्चना लेडीज करती हैं, माँ की पूजा अर्चना में पीरियड्स का कोई भी ऐसा मतलब ये नहीं होता है कि आपको 5 से 7 दिन तक जो है पूजा नहीं करनी होती। आप 3 दिन तक जो है अन पूजा ना कीजिए। पूजा करनी है पर कैसे करनी है वो भी बताऊंगी। चौथे दिन आप अपना सिर धोकर, बाल धोकर जो है पूजा अर्चना दोबारा से शुरू कर सकते हो। तो ये रहता है मेन जो कारण रहता है, मेन जो हमारा नियम होता है। दूसरा ये होता है कि पूजा के दौरान ये नहीं होता है कि आप जब मंत्र की साधना, मंत्र का जाप कर रहे हो और उस मंत्र को आप छोड़ दीजिए, पीरियड आएंगे, ऐसा नहीं करना है। आपको जो है अपने मंदिर के बाहर ही थोड़ा सा बाहर जो है आपने आसन लगाना है, सामने भगवान जी की, माता रानी की मूर्ति होनी चाहिए और बिल्कुल सामने आपने मंदिर के बैठ जाना है। दूर बाहर जैसे आपका सामने मंदिर है, आपने जो है मंदिर के बाहर जो आपका दरवाजा है मंदिर का, उसके बिल्कुल बाहर आपको बैठना है और आपने जो है माता रानी का ध्यान करना है। आपने माता रानी का जाप जो है, कोई भी माला आपने नहीं लेनी है, आप उंगलियों पे जो है माता रानी का जाप कर सकते हो। आपने वो मंत्र का जाप नहीं छोड़ना है। ये भी बहुत बड़ा नियम होता है, इससे भी आपकी पूजा स्वीकार होती है। माता रानी से प्रार्थना करनी है, माता रानी से जो है आपने माफी मांगनी है और ये कहना है कि हे माता रानी, मेरे कारण जो ये दिक्कत मेरे ऊपर हुई है, इस वजह से मैं आपकी जो है ये मंत्र का जाप नहीं छोड़ सकती हूँ। हे माता, मेरी पूजा को स्वीकार कीजिए, मेरे मंत्र को जो है आप उतना ही स्वीकार कीजिए जितना आप शुद्ध दिनों में मेरे को करते हैं। तो ये प्रार्थना आपने माता रानी की करनी है और जो बच्चा या आपका हस्बैंड जो है आपकी पूजा आपके नाम से कर रहे हैं, उन्होंने करनी ही करनी है। ये दूसरा नियम रहता है। तीसरा ये होता है कि जब भी आपको पीरियड्स आते हैं या आपको जो है पूजा अर्चना के दौरान ऐसा लगता है कि आपकी बीचम बीच, या फिर कई बार क्या होता है कि हमारा उद्यापन होने वाला होता है, हम जब पूजा करते हैं, जैसे हमने 8 दिन की 9 दिन की रखी हुई है और 8वें दिन हमारी जो है पीरियड्स आ जाते हैं, तो उस समय क्या करें? जैसे कि भोग वगैरह आपको डालना होता है, उद्यापन करना होता है, तो उद्यापन के दौरान भी आपको यही प्रोसीजर करना पड़ेगा कि या तो आपके घर में कोई खाना बनाने वाला नहीं है, जैसे कि माता की थाली आपको निकालनी होती है, भोग लगाना होता है, वो अगर नहीं है कोई भी करने वाला, तो आप जो है 3 दिन तक इस साधना को और बढ़ाइए। अपनी पूजा को रोकना नहीं है, अपनी जोत को जो है स्थगित नहीं करना है। आपको अपने 3 दिन 4 दिन ऊपर और बढ़ाने के बाद जो है चौथे दिन जब आप अपने बाल धो लोगे, शुद्ध हो जाओगे, तब आपने भोग डालना है। यही परंपरा आपकी रेगुलर रहनी चाहिए, इससे भी आपकी पूजा स्वीकार होती है। किसी भी तरह का कोई भी विघ्न आपकी पूजा में नहीं आता है, किसी भी तरह की आपकी पूजा जो है अखंडित नहीं होती है। आपकी पूजा जो है माता रानी जरूर स्वीकार करती है। ये विशेष बातें होती हैं जो महिलाओं को विशेष तौर पर ध्यान में रखनी होती है और बाकी सभी की सभी जानकारियां आपको पता ही होती हैं।
आजकल जो है यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियो मिल जाती हैं। तो ये मेरे से किसी ने पूछा था कि अगर हम पूजा अर्चना के दौरान हमारे पीरियड्स आ जाते हैं तो उस समय हमें क्या करना चाहिए। तो आशा करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और माँ के इस प्यारे चैनल को भी जरूर Subscribe करें ताकि आप तक जो है ऐसी नोटिफिकेशन वीडियो की मिलती रहे, आपको पता चलता रहे और आपकी पूजा में किसी भी प्रकार का कोई भी विघ्न ना आए। जय माता दी।